नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Chaal Chakra और मैं हूं आपके साथ Shailendra Pandey. जुलाई के महीने की समाप्ति के बाद अमूमन अगस्त, सितंबर, अक्टूबर के लिए आने वाले सत्र में, आने वाले साल में बच्चों के एडमिशन की प्रक्रिया शुरू हो जाती है और बहुत सारे माँ-बाप इस समय फॉर्म ला रहे होंगे, भर रहे होंगे, अपने बच्चों के लिए तैयारियां भी कर रहे होंगे कि उनके बच्चे को किसी अच्छे स्कूल में दाखिला मिल जाए। लेकिन क्या हर बच्चे को अच्छे स्कूल में दाखिला मिल जाता है? क्यों नहीं होता है ऐसा? और किस बच्चे की किस्मत में इस समय दाखिले का Chaal Chakra है, ये जानने की आज कोशिश करेंगे। Chaal Chakra में क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। Chaal Chakra में आज बात करेंगे कि बच्चे के दाखिले से ज्योतिष का आखिर क्या संबंध है। क्या मनचाहे स्कूल में आपके बच्चे को, आपके नौनिहाल को एडमिशन मिलेगा? आप अपने बच्चे के लिए कुछ खास उपाय कीजिए ताकि आपके बच्चे का एडमिशन आसानी से किसी बेहतर कॉलेज में, किसी बेहतर स्कूल में हो पाए। बात कर रहे हैं आपके बच्चे के एडमिशन की और ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि इस वक्त आपके बच्चे का समय कैसा चल रहा है, उसका एडमिशन हो पाएगा या नहीं हो पाएगा और किस तरह के उपाय किए जाएं जिससे आपके बच्चे का एडमिशन, आपके बच्चे का दाखिला अच्छी तरह से हो सके। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि के बच्चों की। जिन बच्चों की राशि मेष है उनका समय फिलहाल अच्छा चल रहा है, फिलहाल ठीक चल रहा है और दाखिला बहुत आसानी से हो जाने की संभावना बनती है। ऐसा लगता है कि अगर आपके बच्चे की राशि मेष है तो उसका एडमिशन आसानी से हो जाएगा। इनके लिए गणित विषय पर थोड़ा सा ध्यान देना जरूरी होगा। जो कैलकुलेशन वाला पार्ट है, जो मैथमेटिक्स का पार्ट है, उस पर ध्यान देना होगा ताकि बच्चा कहीं वहां पर गड़बड़ी ना कर दे। मैथमेटिक्स के विषय पर ध्यान देना आवश्यक होगा। रोज सवेरे अपने बच्चे को सूर्य देव का दर्शन करवाइए कि आपका बच्चा सूर्य के सामने खड़े होकर सूर्य देव को प्रणाम करे। अगर ऐसा रोज अपने बच्चे से करवाना शुरू करें तो उसकी जो मेधा है, उसका जो इंटेलेक्ट है, जो ब्रेन है, वो काफी अच्छा होगा और वो बहुत आराम से किसी अच्छे स्कूल में एडमिशन पा जाएगा। ये जो वृष राशि के बच्चे हैं, जिन बच्चों की राशि वृषभ है, इस राशि के बच्चों का समय मिला-जुला चल रहा है, ना बहुत अच्छा ना बहुत बुरा। दाखिले में थोड़ी मुश्किल आ सकती है। ऐसा लगता है कि दाखिले में बहुत सारे फॉर्म भरने के बावजूद एडमिशन में थोड़ी दिक्कत आएगी। इसलिए दिक्कत पे ध्यान दीजिए, अपने बच्चे पे समय दीजिए और अपने बच्चे की अंग्रेजी पर ध्यान दीजिए। बच्चे को पोयम सिखाइए, ए बी सी डी बताइए, कलर का ज्ञान दीजिए, यानी थोड़ा सा बच्चे के पार्ट पे ध्यान दें और कोशिश करें कि अगर आपका बच्चा अंग्रेजी ठीक से जान पाए थोड़ी बहुत तो उसमें कोई हर्ज नहीं है।
और रोज सवेरे अपने बच्चे को ब्रश करने के बाद दो तुलसी के पत्ते भी खिलाइए ताकि बच्चे का ब्रेन शार्प हो, बच्चे का मरकरी मजबूत हो और बच्चे का एडमिशन आसानी से हो सके। मिथुन राशि, आपके बच्चे का समय इस समय अच्छा चल रहा है, लेकिन आप ओवर कॉन्फिडेंस में मत जाइएगा और आपका बच्चा लापरवाही ना करे, इस पर भी ध्यान दीजिएगा कि ओवर कॉन्फिडेंस और लापरवाही के मामले में कहीं बच्चे के लिए कोई मुश्किल पैदा ना हो जाए। इनको बातचीत और व्यवहार के मामले में कुशल बनाना होगा। आप अपने बच्चे को अच्छी तरह से बात करना सिखाइए, अच्छी तरह से मैनर सिखाइए, अच्छी तरह से व्यवहार करना सिखाइए। जब भी इंटरव्यू के लिए स्कूल में जाना है, आप अपने बच्चे को वेल प्रिपेयर्ड करके ले जाइएगा, खासतौर से बिहेवियर वाले मामले में, व्यवहार वाले मामले में, तो इससे लाभ होगा। अपने बच्चे को हल्के हरे रंग के वस्त्र अगर आप इस समय ढेर सारा धारण करवाना शुरू करें तो उससे आपके बच्चे का ब्रेन शार्प होगा, बच्चे का एडमिशन आसानी से हो जाएगा। अगर आपके बच्चे की राशि कर्क राशि है तो क्या मामला है? वर्तमान जो समय है ना, ये मिला जुला चल रहा है और इस मिले जुले समय में एडमिशन के मामले में ठीक से प्रयास करना होगा, बहुत मेहनत करनी होगी, माता-पिता को मेहनत पर ध्यान देना होगा और थोड़ा सा ध्यान अति विश्वास पर, ओवर कॉन्फिडेंस पर भी देना होगा। आपका बच्चा ओवर कॉन्फिडेंस के मारे में मारा ना जाए और माता-पिता को भी फॉर्म आदि भरने में लापरवाही नहीं करनी होगी कि सब जगह का फॉर्म नहीं भर रहे हैं, एक का भर रहे हैं, दो का भर रहे हैं। थोड़ा माता-पिता भी मेहनत करेंगे और बच्चे को भी ओवर कॉन्फिडेंस से बचाएंगे। अपने बच्चे को नियमित रूप से प्रातःकाल गुड़ खिलाइए ताकि मंगल और सूर्य वाला एलिमेंट उसका मजबूत हो और उसका एडमिशन आसानी से हो सके। अगर सिंह राशि के बच्चों की बात करें, आपके बच्चे की राशि अगर सिंह है तो ये समझ लीजिए कि वर्तमान समय आपके बच्चे का ठीक चल रहा है, वर्तमान समय बुरा नहीं है और इस समय आपके बच्चे को दाखिले के, एडमिशन के बहुत सारे अवसर मिल सकते हैं। इस समय आपके बच्चे को एक दो नहीं काफी मौके मिल सकते हैं जिसमें आपके बच्चे का एडमिशन हो जाए। या तो अपने बच्चे को गायत्री मंत्र का जप करवाइएगा और अगर बच्चा बहुत छोटा है तो बगल में बैठा करके उसको गायत्री मंत्र सुनाइए ताकि उसका एडमिशन आसानी से हो सके, एडमिशन के मामले में कोई दिक्कत की संभावना ना बने।
कन्या राशि, अगर आपके बच्चे की राशि कन्या है, आपकी बेटी है, बेटा है, और अगर राशि वर्गो है, कन्या है, तो वर्तमान समय आपके बच्चे का कठिन चल रहा है। बहुत प्रयास करने पर ही एडमिशन हो पाएगा, मामला इतना आसान नहीं है। सही समय पर फॉर्म भरिए और सही स्कूल का चुनाव कीजिए, तब जाकर के आपके बच्चे का एडमिशन आसानी से हो पाएगा। हल्के नीले रंग के वस्त्र अगर आप अपने बच्चे को धारण करवाएँ तो आपके बच्चे के लिए बहुत सुंदर होगा, उसके संघर्ष थोड़ा कम होगा, उसका एडमिशन आसानी से हो पाएगा। तुला राशि की बात करें, अगर आपके बच्चे की राशि तुला है तो आपके बच्चे का वर्तमान समय अच्छा है। ऐसा लगता है कि उसका दाखिला, उसका एडमिशन बहुत आसानी से और बहुत अच्छी जगह पर हो जाएगा। लेकिन आपको वर्तमान में इनके स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखना होगा कि एट प्रेजेंट सेहत की वजह से कहीं गड़बड़ ना हो जाए, एडमिशन ना हो पाए, सेहत खराब ना हो जाए, उसका ध्यान रखिएगा। अपने बच्चे को शिव जी का दर्शन करने की आदत डालिए और अगर वो शिव जी का पूजन भी कर सके तो बहुत सुंदर रहेगा। वृश्चिक राशि, देखिए अगर आपके बच्चे की राशि वृश्चिक है, स्कॉर्पियो है, तो आपके बच्चे का समय बहुत अच्छा नहीं है। बहुत मेहनत करने के बाद और माता-पिता के बहुत कोशिश करने के बाद ही आपके बेटे का एडमिशन हो पाएगा। वर्तमान में इनके अति विश्वास पर, इनके ओवर कॉन्फिडेंस पर ध्यान दीजिएगा। ऐसा ना हो कि सब आने के बावजूद आपका बच्चा ओवर कॉन्फिडेंस में गड़बड़ियां कर जाए। पीले रंग के वस्त्र अगर आपके बच्चे को पहनाए जाएं तो पीले रंग के वस्त्र ज्यादा पहनने से आपके बच्चे के जीवन में शुभता आएगी। अगर आपके बच्चे की राशि धनु है तो समय आपके बच्चे का मध्यम है, एवरेज है। शुरुआत में एडमिशन के लिए मुश्किलें आएंगी, लेकिन बाद में एडमिशन आसानी से हो जाएगा। वर्तमान में केवल व्यवहार और स्वभाव पर ध्यान देना होगा, अपने बच्चे के प्रेजेंटेशन पर ध्यान देना होगा कि आपका बच्चा बात कैसे करता है, आपका बच्चा बिहेव कैसे करता है, आपका बच्चा प्रेजेंट कैसे करता है, इस पार्ट पर ध्यान देना जरूरी होगा। रोज अपने बच्चे को थोड़ा सा गुड़ खिलाइए, ऐसा करने से मंगल वाला पार्ट ठीक होगा तो एडमिशन में दिक्कत नहीं आएगी। अगर आपके बच्चे की राशि मकर है, कैप्रिकॉर्न है, तो बच्चे का समय अच्छा है, दाखिला आसानी से हो जाएगा। लेकिन आपका बच्चा ठीक तरीके से बात नहीं करता है, ठीक तरीके से अपनी बात को रखता नहीं है, थोड़ा सा बातचीत पर कि बच्चा कैसे बात करे, बहुत शर्माए नहीं, कम से कम अपनी बात सामने रख पाए, बातचीत पर ध्यान देना जरूरी है।
इनको केवल हनुमान जी का दर्शन और पूजन कराना उत्तम होगा। हनुमान चालीसा पढ़ के सुनाइए, हनुमान जी की पूजा कराइए, सुबह उठ करके नहा करके हनुमान जी का दर्शन करे, हनुमान जी को प्रणाम करे, तो इंटरनली उसकी जो बुद्धि है, जो उसकी डिप्लोमेसी है, जो उसका ब्रेन है, वो बहुत अच्छा हो जाएगा। अगर कुंभ राशि की बात करें, आपके बच्चे की राशि मान लिया कुंभ है, तो कुंभ राशि के बच्चों का समय मिला जुला चल रहा है। एक बात तो निश्चित है कि मुश्किलें आएंगी, इसमें दो राय नहीं है। तमाम मुश्किलों के बावजूद एडमिशन हो जाएगा। अब एडमिशन आपके बच्चे का हो जाए, इसके लिए इनके जनरल नॉलेज पर, इनके सामान्य ज्ञान पर ध्यान दीजिएगा। कलर ठीक से पहचाने, स्पेलिंग ठीक से याद रखे, चीज़ों को पहचाने, यानी चीज़ों को समझने में दिक्कत पैदा ना करे। एक जनरल नॉलेज वाला जो पार्ट है वो अपने बच्चे का ठीक रखिएगा और हल्के नीले रंग के कपड़े ज्यादा पहनाइएगा, इससे आपके बच्चे को सफलता जल्दी मिलेगी। मीन राशि, अगर आपके बच्चे की राशि मीन है तो समय कुल मिलाकर के आपके बच्चे का मध्यम चल रहा है। दाखिले में थोड़ी मुश्किल आ सकती है और कुछ समय लापरवाही की जाए तो काफी मुश्किल आ सकती है। इसीलिए अपने बच्चे के एडमिशन में किसी तरह की लापरवाही मत कीजिएगा। इस समय अपने बच्चे के स्वास्थ्य पर ध्यान बनाए रखिएगा कि सेहत को लेकर के बच्चे के एडमिशन में किसी तरह की प्रॉब्लम ना आए। क्या करेंगे? अपने बच्चे को भगवान शिव का दर्शन करवाएं और भगवान शिव का पूजन करवाएं। वो करवाना आपके बच्चे के लिए विशेष लाभकारी होगा, विशेष अच्छा होगा। अब आपके बच्चे की राशि कोई भी हो, आपके बच्चे का लग्न कोई भी हो, अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे का एडमिशन ठीक समय पर ठीक स्कूल में हो जाए तो उसके लिए एक काम हर माँ-बाप कर सकते हैं कि अपने बच्चे को सूर्य का दर्शन करवाएं और अपने बच्चे को गायत्री मंत्र पढ़ करके सुनाएं या बच्चे से गायत्री मंत्र पढ़ करके सुनें। और दूसरा, अपने बच्चे के गले में किसी भी बृहस्पतिवार के दिन, किसी भी थर्सडे के दिन अगर एक पीला धागा बांध दिया जाए तो निश्चित रूप से यह मुश्किल हल होनी शुरू हो जाए।